इसके अंदर आपका जो टॉपिक चल रहा था पठन के वेबिन रोप अब जो पठन के वेबिन रोप है ये किसका पाथ था एक तरसे पढ़ने की शंता का विकास वच्चों में करना कौशल विक्सेट करना अब उस कौशल में सबसे महत्मूर बात बताई थी पाथे पुस्तक कि पाथे पुस्तक के अभाव में कोई बी पढ़न चो कौशल विक्सेट नहीं किया जा सकता सही दंक से पाथे पुस्तक की ये बताया था कि पढ़ने का तरीका होता है वो किस तरह को होना ची जिस से बच्चे लेक के आये मतलब एक तरसे अपनी लेंग्वेज में क्याला क तो वह चीज थी, अब इसके रूप बतायते हैं, तो रूप के अंदर ये बताय था कि जो कई प्रकार की, पढ़ने का जो स्टाइल होता है, वो कई प्रकार का होता है, कई बचे बहुत जल्दी-जल्दी पढ़ते हैं, कई बहुत दीरे पढ़ते हैं, कई रुक-रुक के पढ इसले में वह रूप करते हैं तो वही रूप इसके अंदर था तो इसं भी यह पढ़ मेटाया खिल in order का चाल मैं पणी जो समझते हुए दिने और इनुड़ Representation mo artist पह संद वो यह आता है चित्र पठन चित्र पठन चित्र पठन में क्या होता है चित्रों को देखकर चित्रों को देखकर और आश्य बताने की आश्य बताने की योगेता का विकास करना चित्र पठन के लाता है इसमें क्या क्या लाता है चित्रों को देखकर अर्थ और आश्य बताना की योगेता होती है वो होती चित्र पठन की हम चित्रों को देखकर उसके अर्थ के बारे में बताते है इसमें क्या होता है बच्चों को मौकिक रूप से स्वातंद रूप से बोलने के अफसर प्रदान करनी चाहिए और बच्चों के सामने बहुत से चित्रों को रख देना चाहिए इसके अंदर क्या होता है विभी प्रकार के पारदर्शी और हर तरह के चित्र बच्चों के सामने होता है तो बच्चे को एक तरह से पुर्व तयारी के साथ उन चित्रों को दिखाया जाता है और उस चित्रों के बारे में पूछा जाता है ये कौन सा चित्र है ये किसमें खो जाता है इसका ये चित्र जो है ये क्या कारे करता है या फिर ये पताव पूछ सकते हैं कि ये चित्र हमा संथ Mason taped कि लिए तो इत्य चेचित육 मदब स्ल näगते हैं तो इन आश्य कोशिश किया जाब्स को इसमिन फसर दिखाई देंगे तो उसे इस मेंहां 해 करते हैं कि चित्रों के माध्यम से बच्चे उस भाव की क्या करते हैं अभी प्रक्ति घ्यान करते हैं मतलब पठन पठन में रूची पठन में रूची उत्पन करने के लिए पूर्व तयारी के रूप में पूर्व तयारी पूर्व तयारी के रूप में बाला को सर्व रथां बाला को सर्व पठन उसके पूर्व के उसके पूर्व के परीचे द्रश्या द्रश्यों इस्थानों रखनल पौर्व पुपा क्श यू पौर्व पछ्यों वस्थू r बात्यों पाफ्यों पन् Div sighs पौर्व पूर्व यू बात्यू वार्व जीवों के चित्र दिखाकर उन पर बात्चित की जाती है यहीं चित्र पठन के राता है इसमें क्या होता है बच्चों को एक इंट्रेस जैसे कई बच्चे होते बुक्स को नहीं पढ़ दे इसमें पठन में रूची जावित करने के लिए एक तरह से पूर्ट तैयारी के रुप में बालग को सरप्रतम उससे पूर्ट के परीचित इसमें जानता हो जैसे को द्रश्य होता है कोई स्थान है कोई गटना है पशुपक्षी है वस्तु है व्यक्ति है जीर है आधी के चित्र दिखाकर उन पर बातचीत की जाती है क्यों कब कैसे किसने खो जा आधी कि शब्द पढ़न कि शब्द पढ़न मतलब होता है इसके अंदर कि शब्द पढ़न के अंतर गर्थ इसके अंतर कि शब्द की पहचान उसके उच्चारन तथा अर्थ को अर्थ को जाना समिलित है ठीक है शब्द की पहचान इसके अंदर शब्द की पहचान की जाती है उसके उच्चारन किया जाता है और अर्थ को जाना समिलित है जैसे बिना मात्रा के शब्द होता है मात्रों के मादे उसे बच्चों को शब्द की पहचान की जाती है जैसे अब तो देती हो व्याकर मगरे की बुक्स होती है उसमें क्या होते हैலि वच्य पर रिखा जाता है शेव यह EPPAL तो बच्चे चित्रों को देख कर च्वड को पढ़ने की कोशिष करते हैं वही क्या भी धियाथी है शब्द पढ़न दिलाता है इसमें चित्रों के माद्रम से अर्थ को घ्रैन करना समझाया जाता है बच्चों के अंदर तो मौकिक अभी व्यक्ति के सासर बच्चों के अंदर तर्ग शक्ति का भी विकास इसके अंदर होता है फिर आता है बढ़ पथन बालक जब शब्द शब्द समो या वाक्य पढ़ में लग जाता है तो दीरे दीरे वाक्य में पते एक शब्द का वाक्य में पते एक शब्द का और शब्द में और शब्द में प्रतिक बाण्ड या मात्रा विशेश लीपी विशेश लीपी विशेश लीपी यह जानकारी बच्चों को होने लगती है उसे यह अभिज्ञान होने लगता है कि शब्द में वाक्यों की रचना की इस प्रकार की जाती है मतलब बालत जब शब्द शब्द अल्टरनेट यह होता है कि जब बच्चे वर्णों की पहचान कर ली जाती है तो लास्ट में वो शब्द समों वाक्य पढ़ने लग जाता है यही क्याते है पठन के विवें रूख थे अब आपका भ्याकारिया है पठन के विवें रूखों को इस पश्ट कीजिए घर पर यह सुलक्षित रहे है थैंक्यूद